इस तजर्बे में हम एक ताकतवर मकनातीस का अलिमिनियम पर क्या असर होता है ये देखेंगे इसके लिए सबसे पहले आप लकडी का एक फ्रेम बनाएं जिसकी उचाई डेर्ड फिट हो और इसके उपर एक हुग लगा दे या फिर कीर लगी हो ये एक ताकतवर मकनातीस को स्टील के वाइसर से चिस्पा करे इसके बाद थागा बांदे जब मकनातीस को अलिमिनियम की प्लेट पर लाएंगे तो वो नहीं चिपकेगा महस फिसलेगा मकनातीस को धागे से लटका दे जिसकी वज़ा से वो आजादाना लटका रहे फिर मकनातीस को एक तरब ले जाकर छोड़े तो वो जूलने लगेगा बिल्कुल आजादी से जूलेगा अगर इस मकनातीस के नीचे अब एक ऐलुमीनियम की प्लेट रखें तो बहुत ताज़ू होगा कि मकनातीस अलुमीनियम के पास पहुचते ही जट से रुप जाता है ये एडिकरंट की वज़ा से होता है अगर नीचे अलुमीनियम की प्लेट ना हो तो मकनातीस बहुत देर तक जूलता रहेगा अगर हम एक प्लेट लगाएं तो मकनातीज जल्द से रुप जाएगा अगर इसके उपर हम एक और अलुमीनियम की प्लेट रखें तो इससे हवा का दबाव कम होगा और मकनातीज तेजी से रुप जाएगा ये गदाबे रवाक की वज़े से होता है मकनातीज का एलिमेनियम पर असर